Welcome to our channel Astro with Manoj. आज हम आपको Meen rashi व lagan वाले लोगों के बारे में बताएंगे। Meen बचक्कर की अंतिम राशि है। Meen बृहस्पति की एक नकारात्मक राशि है। ये जल तत्व की राशि है। ये ठंडी सामान्य स्त्री, लाभदायक, सम, शुभ राशि है। बृहस्पति Meen rashi का स्वामी है। इसका प्रतीक दो मछलियां हैं जो एक दूसरे के पास स्थित है, जिसमें एक का सिर दूसरी की पूंछ की तरफ है। छोटा व गोल मटोल शरीर, छोटी टांगें, गोल कंधे, उन्नत नाक, आकर्षक आंखें, सुंदर होंठ व दांत, रेशमी तथा हल्के बाल इस राशि की पहचान है। बृहस्पति की ये नकारात्मक जल तत्व राशि है। Meen rashi वाले बेचैन, कल्पनाशील, भावनात्मक, स्नेही, परोपकारी, दार्शनिक, पराये आत्मविश्वास में कमी, विनम्र और संकोची होते हैं। इन्हें अधिकतर भावनात्मक सहारे की आवश्यकता रहती है। धार्मिक रूप से परंपरावादी नियमों के पालन में कट्टर व दृढ़ होते हैं तथा गूढ़ मानसिक विज्ञान में रुचि रखते हैं। ये लोग समाज को दिशा देने वाले होते हैं, समाज को प्रभावित व आकर्षित करने वाले होते हैं। आर्थिक रूप से ये सुदृढ़ ही रहते हैं। Meen lagan में राशि वाले जातक की दृष्टि बहुत सुंदर होती है। ये लोग विद्वान, कृतज्ञ, अपनी स्त्री से संतुष्ट रहने वाले भाग्यवान होते हैं। जल में उत्पन्न पदार्थों द्वारा इन्हें धन प्राप्त होता है। ऐसे जातक अपने शत्रुओं को परास्त कर उन पर विजय प्राप्त करते हैं। अब हम आपको बताते हैं Meen rashi के लिए बृहस्पति जो कि lagan का स्वामी है और दसवें घर का, क्योंकि lagan का स्वामी होने के कारण और नैसर्गिक शुभ ग्रह होने के कारण बृहस्पति Meen lagan की कुंडली के लिए एक शुभ ग्रह होता है। अब हम बात कर लेते हैं चंद्र की, जिसे इस कुंडली में फिफ्थ हाउस मिला है, जो कि एक त्रिकोण का भाव है। त्रिकोण का घर मिलने के कारण चंद्र ये इसमें योग कारक ग्रह है।
अब हम बात कर लेते हैं मंगल की। मंगल को एक तो नाइन्थ हाउस मिला है, एक सेकंड हाउस। सेकंड हाउस जो कि मारक स्थान है, पर क्यों? क्योंकि मंगल को नाइन्थ हाउस मिला है जो कि त्रिकोण का भाव है और बृहस्पति और मंगल की मित्रता भी है, इसलिए मंगल बृहस्पति Meen rashi वाले लोगों के लिए एक योग कारक ग्रह है। ये अपनी दशा अंतर्दशा में इन्हें अच्छे फल देगा। अब हम बात कर लेते हैं सूर्य की। सूर्य को Meen lagan में सिक्स हाउस मिला है, जो कि एक त्रिक भाव है। थ्री सिक्स इलेवन एक बाधक घर भी है, ये त्रिक भाव भी है। इस कारण सूर्य Meen lagan वालों के लिए एक अशुभ ग्रह है। अब हम बात कर लेते हैं शुक्र की। शुक्र को Meen lagan में एक तो थर्ड हाउस मिला है, दूसरा एट्थ हाउस मिला है। थर्ड हाउस बाधक घर है, एट्थ हाउस त्रिक भाव है और बृहस्पति की शुक्र के साथ मित्रता भी नहीं है, इसलिए शुक्र भी Meen lagan वालों के लिए एक अशुभ ग्रह है। अब हम बात कर लेते हैं बुध की। बुध को एक तो फोर्थ हाउस मिला है और एक सेवंथ हाउस। सेवंथ हाउस मारक स्थान है। बुध को दोनों दोनों केंद्र के भाव मिले हैं। बुध की और बृहस्पति की मित्रता भी नहीं है, इसलिए बुध Meen lagan वालों के लिए एक मारक ग्रह है। अब हम बात कर लेते हैं शनि की। शनि को Meen lagan में एक तो इलेवन हाउस मिला है, एक ट्वेल्थ हाउस। इलेवन हाउस बाधक है, ट्वेल्थ हाउस मारक त्रिक भाव है। शनि को दोनों ही घर अच्छे नहीं मिले हैं और शनि की बृहस्पति के साथ मित्रता भी नहीं है, इसलिए शनि भी Meen lagan वालों के लिए एक मारक ग्रह है। ये अपनी दशा अंतर्दशा में अच्छे फल नहीं देगा। अगर अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो please share, like and subscribe my channel. Thanks for watching.